चलो भैया, एकदम ताज़ा ताज़ा क्वेश्चन NEET 2023 का। क्वेश्चन कह रहा है which one of the following is not an advantage of inbreeding. Inbreeding का कौन सा एडवांटेज नहीं है? तुम्हें क्या दे रखे हैं, चार स्टेटमेंट दे रखे हैं, इनमें से बताना है कौन कौन सा एडवांटेज नहीं है किसका, inbreeding का। inbreeding तो पता होगा, तो पढ़ो। अरे बता, पता ही नहीं पता inbreeding है, बताओ पहले क्या होती है inbreeding। या ऐसा देख लो भाई, रिश्तेदारों में अगर शादी हो जा रही है, शादी हो जा रही है रिश्तेदारों रिश्तेदारों में ही, तो क्या होगा, inbreeding डिप्रेशन हो जाएगा। ठीक है, मैंने मोटी मोटी बात बता दी, अब ये समझना होगा समझ गया होगा। ठीक है, बाकी हम क्वेश्चन कर रहे हैं, टॉपिक क्लियर नहीं कर रहे। तो inbreeding के बारे में तुम्हें क्या बताना है, वो बतानी है स्टेटमेंट जो, जो inbreeding की एडवांटेज नहीं है, ये ध्यान दे लेना, not an advantage of inbreeding. देखो चार स्टेटमेंट दे रखी हैं। पहली स्टेटमेंट कह रही है कि it decreases the productivity of inbred population after continuous breeding. ये डिक्रीज करती है इनब्रीड पॉपुलेशन की प्रोडक्टिविटी को, कॉन्टिन्यूस inbreeding कराते रहो तो डिक्रीज हो जाएगी क्या प्रोडक्टिविटी, बताना है तुम्हें। ये डिक्रीज करती है होमोजाइगोसिटी, रे एक्सपोज करती है हार्मफुल रिसेसिव जीन्स को जो कि एलिमिनेट कर चुका है सिलेक्शन, जो कि एलिमिनेट हो चुके हैं सिलेक्शन द्वारा। फिर फोर्थ स्टेटमेंट कह रही है एलिमिनेशन जो है किसका होगा, लेस डिजायरेबल जीन्स का, और एक्यूमुलेशन किसका होगा, सुपीरियर जीन्स का। ये कह रही है। तो चारों स्टेटमेंट बतानी है गलत है, सही है या क्या है, मतलब जो भी है तुम्हें एडवांटेज नहीं बताना है, नहीं है inbreeding का। तो सबसे पहले आ जाओ NCERT देख लेते हैं तभी बताएँगे। एनहांसमेंट फॉर वो sorry strategies for enhancement of food वाला चैप्टर है, इसमें तुम यहाँ आओगे, ये तुम्हें inbreeding के बारे में दे रखा है। ये देखो क्या कह रहा है, inbreeding जो है इंक्रीज करता है होमोजाइगोसिटी। क्या करता है होमोजाइगोसिटी को इंक्रीज। और लेकिन तुम्हारे क्वेश्चन में क्या कह रहा था, देखना एक मिनट, देखना जरा क्या कह रहा है, डिक्रीज कह रहा है। डिक्रीज कर रही है क्या होमोजाइगोसिटी को? बिल्कुल नहीं भाई, तो ये तो गलत हो गई। अभी देखेंगे क्वेश्चन के हिसाब से कौन सी स्टेटमेंट सही है, लेकिन फिलहाल सही गलत देख लेना, ठीक है। तो भाई ये वाली जो सेकंड स्टेटमेंट है डिक्रीज होमोजाइगोसिटी वाली, ये तो inbreeding की एडवांटेज ना हो, ना होगी, ये ना होगी। क्यों ना होगी? क्योंकि इंक्रीज कर रही है, जबकि तुम्हें डिक्रीज दे रखा है। चलो भैया आगे बढ़ते हैं। कह रहा है inbreeding नेसेसरी है अगर हमें इवॉल्व कराने हैं प्योर लाइन को किसी भी एनिमल में, ठीक है। ऐसे कोई स्टेटमेंट हमें यहाँ नहीं दिए, लेकिन याद रखना ये क्या करता है, इवॉल्व कराता है प्योर लाइन इन एनिमल। फिर कह रहा है inbreeding एक्सपोज करता है हार्मफुल रिसेसिव जीन को जो कि एलिमिनेट कर चुका है सिलेक्शन।
क्या करता है? एक्सपोज करता है हार्मफुल रिसेसिव जीन्स को। ये देखना, एक्सपोज एक्सपोज कर रहा है हार्मफुल रिसेसिव जीन को, जो कि एलिमिनेट हो चुके हैं सिलेक्शन द्वारा, एलिमिनेट हो चुके हैं सिलेक्शन द्वारा। एक्सपोज कर रहा है हार्मफुल रिसेसिव जीन को, एक्सपोज कर रहा है हार्मफुल रिसेसिव जीन को। भाई एकदम बिल्कुल टू कॉपी छाप दी है ये स्टेटमेंट, ये तो ट्रू हो गई, यानी कि ये स्टेटमेंट inbreeding का एडवांटेज है। फिर आगे बढ़ो, कह रहा है ये हेल्प करता है accumulation of superior genes, superior genes के एक्यूमुलेशन में और डिजायरेबल जीन के एलिमिनेशन में, लेस डिजायरेबल जीन के एलिमिनेशन में और सुपीरियर जीन के एक्यूमुलेशन में। ये देखना, लेस डिजायरेबल जीन के एलिमिनेशन और एक्यूमुलेशन किसका? सुपीरियर जीन्स का। तो भाई देखना एक्यूमुलेशन और सुपीरियर जीन्स का, और एलिमिनेट क्या हो रहे हैं? लेस डिजायरेबल जीन। तो एलिमिनेट हो रहे हैं लेस डिजायरेबल जीन और एक्यूमुलेशन हो रहा है सुपीरियर जीन्स का। बिल्कुल सेम लाइन है ये भी, ये भी एकदम सही है, यानी कि ये भी एक एडवांटेज है inbreeding का। अगर ये तो, तो उल्टा कर देता ना कि elimination of superior genes and accumulation of less desirable gene, तो भाई 90% लोग इसे गलत ही मार्क करके आते, मतलब नेगेटिव हो जाती। ठीक है, तो एक एक वर्ड चाट चाट के, खा खा के, फेंक फेंक के, कैसे भी करो, बस पढ़ जाओ, दिमाग से निकले ना, कुछ भी करो। ठीक है, चलो आ-, आगे बढ़ते हैं। फिर क्या कह रहा है? कॉन्टिन्यूड inbreeding, यानी कि inbreeding कराए जा रहे हो, कराए जा रहे हो, स्पेशली कौन सी वाली? Close inbreeding. Close inbreeding कराए जा रहे हो, कराए जा रहे हो, तो ये क्या करता है? रिड्यूस होता है फर्टिलिटी एंड इवन प्रोडक्टिविटी। भाई फर्टिलिटी, फर्टिलिटी भी कम हो रही है inbreeding से और प्रोडक्टिविटी भी कम हो रही है। ये देखना जरा, डिक्रीज क्या हो रही है? प्रोडक्टिविटी inbreeding पॉपुलेशन की आफ्टर कंटिन्यूस ब्रीडिंग। तो भाई कंटिन्यूस ब्रीडिंग inbreeding करा रहे थे तुम, तो अभी कौन सी वाली? क्लोज inbreeding. तो ये रिड्यूस कर रहा था फर्टिलिटी को और प्रोडक्टिविटी को भी, लेकिन तुम क्वेश्चन में क्या दे रखा है? सिर्फ प्रोडक्टिविटी को डिक्रीज कर रहा है, तो ये तो एकदम सही है। अगर फर्टिलिटी भी आती तो भी सही होता, डिक्रीज करता फर्टिलिटी को। ये इंपॉर्टेंट है भाई, हाईलाइट देख लेना क्या क्या हो रहा है, छोड़ के ना जाना ही नहीं। ठीक है, तो इन्हीं चीज़ों को क्या कह रहे हैं? Inbreeding depression. तो देखो फर्स्ट स्टेटमेंट तो एडवांटेज है, सेकंड नहीं है, थर्ड भी एडवांटेज है inbreeding का, फोर्थ भी एडवांटेज है inbreeding का, तो कौन सी नहीं है? ओनली बी। इजी क्वेश्चन है बहुत, देखो एक बार जल्दी से देख लो कि inbreeding जो करती है इंक्रीज करती है होमोजाइगोसिटी। ये inbreeding जो है नेसेसरी है अगर हमें इवॉल्व कराना है प्योर लाइन किसी भी एनिमल में। Inbreeding एक्सपोज करती है हार्मफुल रिसेसिव जीन को और एलिमिनेट, जो कि एलिमिनेट हो चुके हैं सिलेक्शन द्वारा। ये हेल्प करती है सुपीरियर जीन के एक्यूमुलेशन में और एलिमिनेशन में किसके? लेस डिजायरेबल जीन के। ठीक है भैया, फिर क्या रहा, अगर कंटिन्यू कराते रहोगे inbreeding, वो भी कौन सी वाली? क्लोज inbreeding. तो ये आमतौर पे क्या होता है कि रिड्यूस करते हैं फर्टिलिटी को और प्रोडक्टिविटी को भी, इसी को तुम क्या कह रहे हो? Inbreeding depression. एक और बात क्या तुम्हें ध्यान रखनी है वो ये है कि inbreeding डिप्रेशन जो है वो हम उससे बाहर निकल सकते हैं, यानी कि उसे ख़त्म कर सकते हैं आउट क्रॉसिंग करा के। आउट क्रॉसिंग आई होप कि तुम्हें पता होगा।
पता होगा ना, inbreeding, आउटब्रीडिंग, ठीक है। तो आउटब्रीडिंग में क्या होगा तुम्हारा, देखो आगे पेज पे आओगे तो तुम्हें मिलेगा आउटब्रीडिंग में तीन है, कौन कौन से, out crossing, cross breeding, inter specific hybridization, ये तीनों अलग अलग टॉपिक हैं आउटब्रीडिंग के। तो अगर तुम आउट क्रॉसिंग कराते हो तो मान लो तुम्हें देखने को मिला कि inbreeding डिप्रेशन हो रहा है हमारा, हमारा क्या किसी भी inbreeding ब्रीडिंग करा रहे हो तो उसमें तुम्हें लग रहा है कि inbreeding डिप्रेशन हो रहा है, तो तुम आउट क्रॉसिंग करा दो, तो क्या होगा, inbreeding डिप्रेशन धीरे धीरे खत्म होने लगेगा, ठीक है। तो मिलते हैं फिर, इसका आंसर पता है ना, एडवांटेज नहीं बताना था तो बी वाला एडवांटेज नहीं है, बाकी सारे एडवांटेज देख लिया मैं लाइन टू लाइन लिखता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नहीं नेक्स्ट क्वेश्चन में, बाय।